Hello students, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका फिर से स्वागत है। मैं Shailja Goel हूँ, assistant professor sociology, government Bilasa girls PG college Bilaspur में। आज हम जिस टॉपिक पे डिस्कशन करने वाले हैं वो MA Previous सेकेंड सेमेस्टर के Paper 1 modern sociological theories में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग sociological theory है, Modernism to Post-Modernism. वो कौन से फैक्टर्स थे जिसने हमारी सोसाइटी को Modern सोसाइटी से पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी में कन्वर्ट कर दिया, इसका हिस्टोरिकल डेवलपमेंट कैसे हुआ और पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, कौन-कौन से इसके की थिंकर्स हैं, आज इन सभी चीज़ों पे हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या होती है post modern society.
Post modernism या उत्तर आधुनिकता ये एक ऐसा शब्द है जो आजकल बहुत ज़्यादा प्रचलित है या बहुत ज़्यादा फैशनेबल है। पोस्ट मॉडर्न को कुछ विचारक ऐसा मानते हैं कि ये एक ऐसे रंग के समान है जो जिस व्यक्ति या जिस वस्तु में लगा दिया जाए वो आधुनिकतम बन जाती है। जो आधुनिक के बाद आता है वही आधुनिकतम है, जो मॉडर्न के बाद आता है वही पोस्ट मॉडर्न है। तो इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है, चाहे हम किसी भी क्षेत्र में इसको देखें, म्यूज़िक में, आर्ट में, फिलॉसफी में, लिटरेचर में, कल्चर में, किसी भी क्षेत्र में हम देखें, पोस्ट मॉडर्निटी जो है वो ट्रेंड ऑफ द डे है।
पोस्ट मॉडर्न फिलॉसफी कहती है कि इस वर्ल्ड को पूरी तरह से परिभाषित करना या इसे समझना लगभग इम्पॉसिबल है। क्यों ऐसा कहा जाता है, इस चैप्टर में समझने का प्रयास करते हैं। मतलब आप ये मान के चलिए कि हम इसमें उल्टे चलेंगे, सारी चीज़ें जो पोस्ट मॉडर्निटी नहीं है वो जानने के बाद हम वहाँ तक पहुँच पाएंगे कि पोस्ट मॉडर्निटी क्या है, अदरवाइज इसे समझना लगभग इम्पॉसिबल हो जाएगा। इसीलिए पहले क्या चेंजेस हमारे वर्ल्ड में आए हमको ये देखना पड़ेगा और उसके बाद ही हम ये जान पाएंगे कि एक्चुअली पोस्ट मॉडर्निटी क्या है। सबसे पहले देखते हैं post modern concept. Post modern concept जो है पोस्ट मॉडर्निटी का, वो एक एरा भी है और एक ब्रॉड मोमेंट भी है जो लेट ट्वेंटियथ सेंचुरी में सभी क्षेत्रों में ये स्टार्ट हुआ, चाहे वो फिलॉसफी हो या आर्ट हो या आर्किटेक्चर हो, म्यूजिक, लिटरेचर, हर क्षेत्र में जो एक रिवोल्यूशन सी आई, एक चेंजेस आए जो मॉडर्निज्म से अलग थे, जिन्होंने मॉडर्न सोच का, मॉडर्न चीज़ों का बहिष्कार किया। जो भी कुछ मॉडर्न हम कहते हैं, हम कहते हैं हम मॉडर्न हैं, सबसे ज़्यादा एडवांस कहा जाता है मॉडर्निज्म को। बट मॉडर्निज्म के आगे जब मॉडर्न थ्योरीज फेल हो गई तो उसके आगे जब लोगों ने रियलाइज़ किया कि हम मॉडर्न से आगे बढ़ चुके हैं, तब उन्होंने अपने आप को पोस्ट Modern कहना स्टार्ट किया। पोस्ट Modern जो टर्म है वो उसमें एम्बिग्विटी है। इन टर्म्स में जो मोस्टली इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं वो पोस्ट modernity यूज़ होती है, Post Modernism यूज़ होता है और पोस्ट Modern सोशल थ्योरी। इन तीनों में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है देखते हैं। पोस्ट modernity का मतलब एक हिस्टोरिकल एपो है। ये एक ऐसा हिस्टोरिकल काल है कि जहाँ पर Modern एरा खत्म हो गया और उसके बाद जो समय शुरू हुआ उसको कहा जाता है पोस्ट modernity. वहीं Post Modernism जो है वो कल्चर से रिलेटेड है। जब आर्ट, म्यूजिक, मूवी, आर्किटेक्चर, इन सब चीज़ों में जब चेंजेस आए और Modern चेंजेस को डिसरिगार्ड करके जब पोस्ट Modern चीज़ों को अपनाया गया तब इसको Post Modernism कहा जाता है। ये कल्चर से रिलेटेड है। और तीसरा है post modern social theory. Post modern social theory way of thinking that is distinct from modern social theory. जो हम Modern सोशल थ्योरीज पढ़ते हैं, दुर्खिम की थ्योरी, पार्सन्स की, मर्टन की, ये सारी थ्योरीज Modern सोशल थ्योरीज में आती हैं। एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो दुर्खिम की थ्योरी है, पार्सन्स की, मर्टन की, कार्ल मार्क्स की, ये सारी थ्योरीज जो हैं इनमें वर्ल्ड को सेंटर पे रखा गया, इसमें साइंस को, प्रोग्रेस को सेंटर पे रखा गया और एक ग्रैंड थ्योरीज है ये। लेकिन पोस्ट Modern थ्योरीज जो हैं वो इन चीज़ों को डिस्कार्ड करती हैं और इसमें सुधार करके कुछ नया करने का सोचती हैं और ये जो है पोस्ट Modern सोशल थ्योरी कहलाएगी। अब हम देखते हैं कि पोस्ट Modern जो टर्म है उसकी शुरुआत कैसे हुई। कहा जाता है कि सबसे पहले 1880 में जॉन वेटकिंस चैपमैन ने post modern style of painting painting में उन्होंने सबसे पहले इसको पोस्ट Modern कहा। इसके बाद 1921 और 1925 में म्यूजिक और आर्ट के कुछ नए फॉर्म्स आए और उनको पोस्ट Modern कहा गया। फिर 1942 में एच आर हेज ने लिटरेचर में जब नए टर्मिनोलॉजी आई, जब नए तरीके आए, तब साहित्य के क्षेत्र में इस टर्म का यूज़ किया। फिर हम बात करें कि Sociology में इसकी शुरुआत कब हुई, तो Sociology में सबसे पहले 1979 में जीन फ्रैंकोइज लियोटार्ड ने अपनी बुक का नाम द पोस्ट Modern कंडीशन रखा और ये बहुत ही फेमस बुक है और यहीं से Sociology में इस टर्म का यूज़ होना शुरू हुआ। लेकिन अगर हम सिंबॉलिकली देखें कि पोस्ट Modernism एक्चुअली स्टार्ट कब हुआ, तो ये माना जाता है कि वर्ल्ड में एक बहुत बड़ा आर्किटेक्चरल फेलियर हुआ और वहीं से पोस्ट Modernism की स्टार्टिंग हुई। ये आर्किटेक्चरल फेलियर था प्रुट ईगो नाम के हाउसिंग प्रोजेक्ट का, जो सेंट लुइस मिसौरी यूएस में था। इसकी डेट भी दी गई है जुलाई 15, 1972 में तीन बज के बत्तीस मिनट पे दोपहर को इस प्रोजेक्ट को ध्वस्त कर दिया गया। अब इसके पीछे रीज़न ये है कि इस प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी ये मान करके कि सेंट लुइस में जो स्लम एरिया है वहाँ के लोगों को भी यहाँ पर हाउसिंग प्रोजेक्ट में एक अच्छा रहने का स्थान दिया जाए, जिससे जो मनुष्य है वो अपनी गरीबी पे विजय प्राप्त कर सकता है। लोगों को लगा, सरकार को लगा कि इस तरह से वो गरीबी पे विजय प्राप्त करेंगे, एक इक्वालिटी जो है वो स्थापित होगी और ये ह्यूमन प्रोग्रेस का और नई सोच का, एक मॉडर्न सोच का एक नमूना कह सकते हैं ये था। लेकिन उसके बाद यहाँ पर ये प्रूइट ईगो में जो प्रूइट है वो ब्लैक अमेरिकन्स को अलॉट किया गया और जो ईगो था वो वाइट अमेरिकन्स को अलॉट किया गया। पर वाइट अमेरिकन्स ने ब्लैक को रिजेक्ट कर दिया और ये कहा कि हम उनके साथ नहीं रहेंगे और इस तरह से उन्होंने उस अपार्टमेंट को छोड़ दिया। और जो ब्लैक अमेरिकन्स थे उनके लिए काफ़ी मुश्किल था एक मीडियोकर इनकम के साथ में इस अपार्टमेंट में रहना। तो मेंटेनेंस कॉस्ट एंड ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा पड़ने लगी। उसके साथ साथ इन अपार्टमेंट्स की जब मेंटेनेंस नहीं होती थी तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अनक्लीनलीनेस, डिजीज़ और क्राइम भी बढ़ने लगे और इस वजह से यहाँ पर गवर्नमेंट को इसको पूरा का पूरा वेकेंट कराना पड़ा और उसके बाद में यहाँ पर इसको डिमोलिश करना पड़ा। तो इस तरह से यहाँ पर Post Modernism जो है उसकी शुरुआत, इसको सिंबॉलिकली माना जाता है कि जो मॉडर्न सोच थी उसकी हार हुई और फिर Post Modernism की स्टार्टिंग हुई। अब हम देखते हैं Post Modernism का हिस्टोरिकली कैसे इसका डेवलपमेंट हुआ। हम अगर 2000 सालों की अपनी हिस्ट्री को देखें तो तीन तरह से इसको डिवाइड किया गया। लगभग 1500 तक का एरा जो है वो प्री मॉडर्न एरा कहलाता है। 1500 से 2000 सन तक का एरा मॉडर्न एरा कहलाता है और उसके बाद का एरा पोस्ट मॉडर्न कहलाता है। ये बहुत ही वेगली बताया गया है, इसकी कोई डेफिनेट टाइमिंग्स नहीं है। वेस्टर्न कंट्रीज़ में ये माना जाता है कि लगभग 1400-1500 ईस्वी के आसपास वहाँ पर रिनाइसेंस हुआ, जिसको पुनर्जागरण भी कहा जाता है या Enlightenment. उसके पहले का समय हम प्री मॉडर्न कह सकते हैं। और जब रिनाइसेंस हुआ तब साइंस, टेक्नोलॉजी, तर्क, इन सब चीज़ों का महत्व बढ़ा और उसके बाद का जो समय था वहाँ से मॉडर्न एरा स्टार्ट होता है। जो प्री मॉडर्न टाइम था उस पर मनुष्य जो था वो डिपेंडेंट था, वो ईश्वर के प्रति समर्पित था। जो वेस्टर्न कंट्रीज है वहाँ पर पोप का साम्राज्य था, जो गॉड है उन पे ट्रस्ट था और ये कहा जाता था कि भगवान ने जो रूल्स बनाए हैं, जो नियम बनाए हैं, उसको सभी लोगों को फॉलो करना ज़रूरी है। लेकिन जब Enlightenment हुआ तब उस टाइम पे आते आते लोगों ने साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट्स किए, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुई, साइंटिफिक रिवॉल्यूशन हुई, अंतरिक्ष के क्षेत्र में हर जगह पर चेंजेस आए और उस वक्त जो था लोगों की सोच में तर्क की प्रधानता बढ़ने लगी, कार्य कारण के संबंध वहाँ पर ज़्यादा प्रचलित होने लगे और लोगों को ये लगने लगा कि रीजनिंग के द्वारा ह्यूमन प्रोग्रेस संभव है और मनुष्य अगर चाहे तो वो कुछ भी कर सकता है।
जो Modern एरा था उसमें साइंस, टेक्नोलॉजी, ये सब चीज़ों का तो बहुत ज़्यादा विकास हुआ, लेकिन कोई भी अगर नया शुरुआत होता है, जब चेंज होता है, तब उससे पहले एक ट्रांजिशन का पीरियड होता है। वही ट्रांजिशन का पीरियड यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। 1500 के आसपास जो ट्रांजिशन का पीरियड था उसमें Pre-modernity पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुई थी और modernity स्टार्ट हो चुकी थी। तो वो जो ट्रांजिशन का पीरियड होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंसेस होते हैं। जैसे यूरोप में थर्टी ईयर वार का वो टाइम था, रिलीजियस वार्स काफ़ी ज़्यादा हो रही थी और एक मिक्स्ड ओपिनियन लोगों की देखने में आती है। उसके बाद जब Modern एरा आया तब यहाँ पर लोगों ने साइंस एंड टेक्नोलॉजी का काफ़ी ज़्यादा विकास किया और ये माना जाता था कि मनुष्य की पावर्स जो है वो इनएविटेबल है और वो किसी भी चीज़ पे अपनी रीजनिंग के द्वारा, अपने तर्क और साइंस टेक्नोलॉजी के द्वारा विजय प्राप्त कर सकता है और इसलिए प्रकृति का काफ़ी ज़्यादा दोहन भी हुआ। पर धीरे धीरे समय जैसे बढ़ता गया आगे, वैसे वैसे जब वर्ल्ड वार्स वर्ल्ड में हुई, first world war and second world war, तो लोगों को ये समझ में आने लगा कि जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं ये सब चीज़ें भी साइंस की ही then है। उस टाइम पे हिटलर का जो प्रशासन था, जो काफ़ी ही अराजकतावादी था, काफ़ी ज़्यादा डिक्टेटरशिप थी, उस टाइम पे भी बहुत बड़ी संख्या में जेविश लोगों को ख़त्म किया गया, मास स्लॉटर लोगों का हुआ, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स में दास प्रथा और ये सारी चीज़ें प्रचलित थी और इस वजह से भी जो है Post Modernism जो है उसकी शुरुआत हुई और लोगों को ये लगने लगा कि मनुष्य को अगर एब्सोल्यूट फ्रीडम दी जाए तो वो भी हानिकारक है और ये जो है ये मनुष्य को ही समाप्त करने के लिए पर्याप्त है। इसलिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक नेगेटिव इम्पैक्ट भी हो सकता है। उसके साथ साथ एनवायरनमेंट, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिग्रेडेशन होनी स्टार्ट हो गई और एनवायरमेंटल क्राइसिस भी स्टार्ट हो गए। और इसी वजह से जब 1970 के आसपास आते आते, मतलब Post Modern एरा के पहले पहुंचते तक, जो भी प्रॉब्लम्स और क्राइसिस Modern एरा की थी उसके लिए फीमेल्स ने मेन को ही रिस्पॉन्सिबल माना और इसीलिए फेमिनिज्म की स्टार्ट उस टाइम पे हुई। जो फेमिनिस्ट थी उन्होंने भी अपने 1970 के दशक के आसपास जो मूवमेंट्स किए उसमें उन्होंने कहा कि जो भी क्राइसिस वर्ल्ड में देखने को मिल रहे हैं उसके लिए मैन ही रिस्पॉन्सिबल हैं और अगर फीमेल्स को इस वर्ल्ड की रूलिंग पावर अगर दे दी जाए तो सारी चीज़ें इकोलॉजिकली ठीक हो सकती हैं। तो लगभग 1950-2000 के आसपास आते आते इसमें फिर से हमारी सोसाइटी में हमको बड़े बदलाव देखने को मिलते हैं और इसको हम Post Modernity की तरफ बढ़ना कह सकते हैं। आज हम जिस युग में रह रहे हैं वो भी एक ट्रांजिशन का पीरियड है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, ना पूरी तरह से Modernism गया है और ना ही पूरी तरह से Post Modernism आया है। ये जो टाइम है यहाँ पर जो कल्चरल वार्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती हैं, एनवायरनमेंट की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। आप अभी का ही एग्जाम्पल ले लीजिए तो ये जो हम जिस टाइम पे अभी चल रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग जैसे इश्यूज तो हमारे सामने हैं ही हैं, उसके साथ साथ कोरोना, कैंसर, इस तरह की जो बड़ी बड़ी बीमारियां, महामारियां, ये सब चीज़ें आ रही हैं।
ये भी हमारी लाइफस्टाइल और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के गलत प्रयोग का कहीं ना कहीं प्रभाव कहा जा सकता है। तो इस तरह से ये जो है ये अभी इकोलॉजिकल क्राइसिस का टाइम चल रहा है, लेकिन हम post modernity की तरफ बढ़ रहे हैं। अब हमारा जो सेंटर ऑफ इंटरेस्ट है वो मैन से हट करके अब अर्थ हो गया है। अब हम पृथ्वी के बारे में, दुनिया की सस्टेनेबिलिटी के बारे में सोचने लगे हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बातें हो रही हैं, जो, अ, एनवायरनमेंट है उसको प्रोटेक्ट करने की बातें होती हैं और इसके लिए मूवमेंट्स भी चलाए जा रहे हैं। वापस से हम जैविक की तरफ बढ़ने लगे हैं, फिर से हम ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स का यूज़ करने लगे हैं। ये सारी चीज़ें हमारे सोच में आते बदलाव का परिणाम है। इसीलिए कहा जा सकता है कि हम post modernity की तरफ अब चलना शुरू कर दिए हैं। तो ये थी हमारी history from pre modern to post modern. I hope आपको इस चीज़ से आगे इस कंसेप्ट को समझने में थोड़ी आसानी होगी। इसके बाद हम आगे चलकर अगर इस डिफरेंस को फिलोसॉफिकली देखें, इन चीज़ों को समराइज करके देखें, प्री Modern, Modern और पोस्ट Modern वर्ल्ड में फिलोसॉफिकली क्या-क्या चीज़ें हुई, तो सबसे पहला पॉइंट हमको मिलता है कि अगर हम मेटाफिजिकली देखें, मतलब what is real, किस चीज़ में मनुष्यों का विश्वास था, तो प्री Modern टाइम पे जो मनुष्यों का विश्वास था वो सुपर नेचुरल की तरफ था कि जो भी चीज़ें हो रही हैं वो कोई अदृश्य शक्ति है जो ये सारी चीज़ों का संचालन कर रही है। वही Modern टाइम पे जो था ये फेथ आया कि नहीं, सारी चीज़ें कार्य कारण और साइंस पे बेस्ड ऑन है कि कोई भी कैलामिटी या कुछ होता है तो वो उसके पीछे कोई रीज़न होता है। अब का जो Post Modern टाइम है वो एंटी रियलिज्म का टाइम है। अब इन सारी चीज़ों को मनुष्य जो है वो डिस्कार्ड कर दिया, लेकिन क्या है एक्चुअली वो भी अभी तक स्पष्ट नहीं है। इसके अलावा एपिस्टेमोलॉजिकली अगर हम देखें, how do I know, epistemology का मतलब ये होता है कि नॉलेज कैसे आया, कहाँ से आया, उस नॉलेज के बारे में। तो वो जो ज्ञान की अवधारणा थी उस समय की, जो फिलॉसफी थी प्री Modern टाइम की, उसमें एक मिस्टिसिज्म और एक फेथ था। मतलब एक तो रहस्य बना हुआ था कि चीज़ें कैसे घटित होती हैं और उसके अलावा एक विश्वास था उस अलौकिक शक्ति पे कि जो भी है वो गॉड की वजह से या एक सुपरनैचुरल पावर है उसकी वजह से ये सारी चीज़ें हो रही हैं, जो भी हमें घटनाएं देखने को मिलती हैं। वहीं Modern टाइम पे आते आते ऑब्जेक्टिविज्म जो है उसकी तरफ लोगों का ध्यान गया, मतलब प्रत्यक्षवादी सोच, एक्सपीरियंस, अनुभववाद की अनुभविकता के आधार पर लोगों ने ये सोचना शुरू कर दिया कि क्या सही है और क्या गलत है, और एक रीज़न था, जो चीज़ें स्पष्ट प्रत्यक्ष दिखाई दे रही हैं वही सत्य है, ये माना जाने लगा, जो साइंटिफिक ओरिएंटेशन है। लेकिन Post Modern के टाइम पे आते आते चीज़ें सब्जेक्टिव हो गई। अब लोग क्या रियलिटी का मतलब निकालते हैं उस चीज़ को सही माना जाने लगा, लोगों का अपना पर्सपेक्टिव क्या है उस नज़रिए से देखा जाने लगा, और जो बड़ी-बड़ी ग्रैंड थ्योरीज थी जो हर चीज़ का सोल्यूशन ढूंढने का दावा करती थी उनको खारिज कर दिया गया, और ये माना जाने लगा कि कोई एक परम सत्य नहीं हो सकता, बल्कि लोगों की अपने अपने छोटे-छोटे सत्य हैं जो उनके लिए सही बैठते हैं। इसके बाद ह्यूमन नेचर के आधार पर अगर हम देखें कि मनुष्य क्या था,
वो क्या सोचता है, कौन है, तो उस आधार पर प्री Modern जो टाइम था उसमें मनुष्य जो था वो उसके अंदर एक ओरिजिनल सिन का कंसेप्ट था, एक ये कंसेप्ट था कि सारी चीज़ें ईश्वरी इच्छा के परिणाम स्वरूप होती हैं और ईश्वर की जो इच्छा है उसी के आधार पर मनुष्य जो है वो काम करता है। वो डिपेंडेंट था ईश्वर पे और एक द्वैतवाद था मनुष्य और ईश्वर के बीच में। Modern टाइम पे आते आते ये चीज़ें नेचर और नर्चर की चॉइस बन गई, मतलब कि मनुष्य की वास्तविक प्रकृति क्या है और उसका सामाजिकरण किस आधार पे हुआ है, उसका पालन पोषण कैसे हुआ है, इसी के आधार पर मनुष्य अपने जीवन में चॉइसेस बनाता है। और एक तरह से वो इंडिपेंडेंट था, ऑटोनॉमी थी उसके पास में कि वो कैसे अपनी लाइफ को स्पेंड करना चाहता है। ये चीज़ें Modern एरा की थी। Post Modern में जब हम आते हैं तो मनुष्य जो है वो छोटे छोटे ग्रुप्स में डिवाइड हो गया, अलग अलग ग्रुप्स हैं उनके अपने अपने इंटरेस्ट को लेकर के लोग जो हैं वो छोटे छोटे समूह में डिवाइड हो गए हैं। जैसे कोई एनवायरनमेंट को बचाने का ग्रुप बना लिया है तो कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है जो उस तरह से सोचता है। लोगों के अपने अपने मोटिव एंड इंटरेस्ट हैं और उनमें कॉन्फ्लिक्ट भी हमें कभी-कभी देखने को मिलता है। और एक ग्रुपिज्म की जो एक फीलिंग है, एक गुटवादिता जो है वो हमको देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर हम एथिक्स की बात करें कि मनुष्य को कैसे रहना चाहिए, मॉरल कंसिडरेशन अगर हम देखें तो प्री Modern टाइम पे जो था वो एक अल्ट्रुइज्म था, एक ड्यूटी और सेक्रीफाइस का भाव था कि मनुष्य जो है उसके क्या कर्तव्य हैं और उसको त्याग के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। ये प्री Modern वर्ल्ड में बिफोर रिनाइसेंस हमें देखने को मिलता है। Modern वर्ल्ड में जो है वो इंडिविजुअलिज्म, जैसा हम पहले बात कर चुके हैं, व्यक्तिवादिता बढ़ गई थी और लोग जो थे वो pursuit of happiness was the prime goal of people. लोग जो हैं वो केवल खुशी की तलाश में, जो चीज़ें उन्हें सेटिस्फैक्शन दे उसकी तलाश में वो काम करते थे। अगर हम Post Modern वर्ल्ड की तरफ देखें तो यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी चेंज नज़र आती है। अब लोग जो हैं वो ये मान के चलने लगे हैं कि उनका एक कंपैशन उनका आ गया है उन लोगों के प्रति कि जो लोग वीक हैं,
ऑप्रेस्ड लोगों के प्रति।
उनके प्रति जो है लोग अब कंपैशनेट हो गए हैं। प्रोग्रेस में जो पिछड़ गए हैं ऐसे लोगों को आगे बढ़ाने के लिए लोग जो हैं इस वक्त काम करने को तैयार हैं और एक कलेक्टिविज्म की भावना देखने को मिलती है। एगैलिटेरियनिज्म का मतलब होता है इक्वालिटी पे लोग जो हैं वो अब ध्यान देने लगे हैं। इसके अलावा पॉलिटिक्स और इकोनॉमी की अगर हम बात करें कि हम किस तरह से रहते हैं तो प्री Modern टाइम पे जो था वो एक हायरार्कल स्ट्रक्चर था, फ्यूडलिज्म था। वहाँ पर यूरोपियन सोसाइटी में हम देखते थे एक हायरार्की बनी हुई है और एक अथॉरिटी का डिस्ट्रीब्यूशन था। सबसे ऊपर में पोप होता था, उसके बाद जार होता था या राजा होता था और उसके नीचे में फ्यूडल लॉर्ड्स होते थे, फिर सर्फ या आम जनता होती थी। तो इस तरह से एक हायरार्कल स्ट्रक्चर था और सबसे ज़्यादा अथॉरिटी पोप के पास थी और सबसे कम जो है वो सर्फ्स के पास थी।
अगर हम Modern टाइम की बात करें तो इस समय लिबरल कैपिटलिज्म हमको देखने को मिलता है। लोगों में लिबर्टी थी, लोगों के पास में इक्वालिटी थी और उसके साथ साथ पूंजीवादी समाज भी हमें देखने को मिलता है। अगर हम Post Modern वर्ल्ड की तरफ बात करें तो ये समाज जो है ये समाजवादी समाज है, जिसको सोशलिज्म कहा जाता है। ये वैसा समाज है जो सभी लोगों का भला हो, सभी लोगों को बराबर की सारी सुविधाएं मिले, इस पे ध्यान देने के लिए Post Modern वर्ल्ड में लोग सोचने लगे हैं। इसीलिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात या सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात जो है, ये सारी चीज़ें की जाती है। इनफैक्ट इंडस्ट्रीज़ में भी कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की जो बात की जाती है वो इसी वजह से, इसी विचारधारा के आधार पर की जाती है।
अब अगर हमको modernity और post modernity को समझना है तो उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स को हमको साइड बाय साइड देखना पड़ेगा कि आखिर modernity की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो Post Modernism में चेंज हो गई। Modernity क्या है और ये Modern सोसाइटी जो है इसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स थे, ये हम देखते हैं। सबसे पहले कहा जाता है कि Modern सोसाइटी में जो इकोनॉमिक प्रोडक्शन था वो इंडस्ट्रियल सोसाइटी थी, एक कैपिटलिस्ट सोसाइटी थी, पूंजीवादी देश थे। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद का ये समय था तो इंडस्ट्रियलाइजेशन काफ़ी ज़्यादा प्रचलित था। और ये जो सोसाइटी थी ये क्लासेस में डिवाइडेड थी, जिसको मार्क्स ने कहा था कि शोषक और शोषित वर्ग, पूंजीपति और बुर्जुआ, तो उनमें ये जो है सोसाइटी डिवाइडेड थी। और ये जो सोसाइटी थी इसमें जो लेबर्स थे वो अपना जो श्रम है उसको बेचा करते थे और जो कैपिटलिस्ट थे वो अतिरिक्त पूंजी का निर्माण करते थे। तो इस तरह से पूंजीवादी समाज जो था वो ये समाज था Modern समाज। सेकंड इसमें देखने में आता है कि सिटीज़ और अर्बनाइजेशन ये काफ़ी ज़्यादा हुआ। बहुत सारे लोग ऐसे थे जो अब इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से गांव को छोड़कर शहरों में जाकर बसने लगे थे और इस तरह से बड़े-बड़े जो औद्योगिक केंद्र थे और बड़े-बड़े महानगरों का इस वक्त में विकास हुआ। तीसरा हम इसमें देखते हैं कि पावरफुल सेंट्रल गवर्नमेंट थी और एक नौकरशाही का साम्राज्य था, एक ब्यूरोक्रेटिक स्टेट था। यहाँ पर लोकल गवर्नमेंट्स काफ़ी ज़्यादा, सेंट्रल गवर्नमेंट्स काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हैं और यही सारा एडमिनिस्ट्रेशन का काम देखती हैं। उसके साथ साथ एक काफ़ी सोफिस्टिकेटेड ब्यूरोक्रेटिक स्टेट भी यहाँ पर हमें देखने को मिलता है जो सभी तरह की लोगों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए काम करते हैं, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे पब्लिक हाउसिंग हो, चाहे सैनिटाइजेशन हो, चाहे जो भी चीज़ें हों, लॉ एंड ऑर्डर हो, ये सारी चीज़ों की देख रेख जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट एंड ब्यूरोक्रेसी करती है। इसके अलावा हमें Modern वर्ल्ड में देखने को मिलता है कि साइंटिफिक और रैशनल थिंकिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा इस टाइम पे पॉपुलर थी और इसमें हमको रिलीजियस फेथ का जो जादू है, जो सुपरस्टिशंस हैं, उन सब चीज़ों पे एक अविश्वास का भाव देखने को मिलता है और साइंस एंड टेक्नोलॉजी को सर्वे सर्वा मानकर लोग चलते थे। ये कहा जाता था कि अगर कोई नेचुरल डिजास्टर भी हो रही है जैसे अर्थक्वेक वगैरह, तो उसके पीछे एक साइंटिफिक रीज़न है, ना कि वो एक एक्ट ऑफ गॉड है।
और इस तरह से मनुष्य अपनी रीजनिंग के द्वारा, अपने साइंस एंड टेक्नोलॉजी के प्रयोग द्वारा इन चीज़ों का सोल्यूशन ढूंढने में सक्षम है और इसी के कारण हमारी सोसाइटी जो है वो आगे बढ़ सकती है और उसकी प्रगति हो सकती है और मनुष्य का भला भी केवल इसी के द्वारा हो सकता है। अब ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स थी बेसिकली ये हमने देखा मॉडर्न सोसाइटी की कैरेक्टरिस्टिक्स थी कि यहाँ पर कैपिटलिज्म था, यहाँ पर इंडस्ट्रीज़ का काफ़ी ज़्यादा बोलबाला था, सेंट्रल एंड लोकल गवर्नमेंट थी, ब्यूरोक्रेसी थी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे बहुत ज़्यादा विश्वास था, रिलीजन, फेथ और जादू टोना ये सब चीज़ों पे विश्वास की कमी आ रही थी इस टाइम पे। इसके अलावा लोगों का ये दृढ़ विश्वास था कि मनुष्य अपनी हर समस्या का समाधान साइंस के माध्यम से निकाल सकता है। इससे अलग Post Modernism में हमें देखने को मिलता है। पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी वो सोसाइटी है जो modernity के इन बेसिक कंसेप्ट्स को रिजेक्ट करती है और कुछ अलग फीचर्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स इस टाइम की सोसाइटी में हमें देखने को मिलते हैं जिसकी वजह से ये सोसाइटी चेंज होती है। For example, post modern society के अगर की फीचर्स को हम देखें तो उसमें पांच चीज़ें मुख्य रूप से मिलती हैं। एक है ग्लोबलाइजेशन, जिसको आप भूमंडलीकरण कह सकते हो। एक मीडिया का प्रभाव, चाहे वो सोशल मीडिया हो चाहे वो टेलीविजन सिनेमा हो। इसके अलावा आपका तीसरा है अ वर्ल्ड इन फ्रेगमेंट्स। जो वर्ल्ड है वो छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में डिवाइडेड है। इसमें काफ़ी ज़्यादा चेंज है, डायनामिज्म है, बहुत जल्दी-जल्दी से चेंजेस होते हैं, रैपिड सोशल चेंज देखने को मिलता है। इसके अलावा ये एक उपभोक्ता समाज है, कंज्यूमर सोसाइटी है। मनुष्य अपनी लाइफस्टाइल को चूज करने के लिए पूरी तरह से फ्री है। और इसके बाद यहाँ पर हमें काफ़ी ज़्यादा कल्चरल डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, एक हाइब्रिडिटी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। ये चीज़ें क्या है इसको थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले ग्लोबलाइजेशन। आज का जो टाइम है वो ग्लोबलाइजेशन का टाइम है। ग्लोबलाइजेशन या भूमंडलीकरण हम उस चीज़ को कह सकते हैं कि पूरे विश्व के लोग आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और इंफॉर्मेशन जो है वो एक जगह से दूसरी जगह बहुत आसानी से फ्लो होती है, चाहे वो मनी हो, पीपल हो या आइडियाज़ हो, वो सारी चीज़ें एक देश से दूसरे देश में बहुत आसानी से चल रही हैं। वर्ल्ड जो है हमारा, पृथ्वी सिकुड़ती चली जा रही है, ये कहा जाता है। इसमें आप अगर अपना एग्जाम्पल लें तो आपके कितने ऐसे फ्रेंड्स होंगे जो इंडिया से बाहर के होंगे, जिनसे आप बहुत आसानी से आप बात कर सकते हैं, चाहे वो टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हो या आपके फेसबुक के थ्रू हो, सोशल मीडिया के थ्रू हो। आप कहीं पर भी किसी भी कंट्री में बैठकर किसी भी कंट्री का कंटेंट वाया इंटरनेट देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें ग्लोबलाइजेशन का ही परिणाम है। आप अपने घर पे बैठकर पिज़्ज़ा बर्गर खाते हैं, मैकडोनल्ड्स ये भी तो फॉरेन ब्रांड है, पेप्सी कोला, ये सारी चीज़ें जो हम डे टू डे लाइफ में अपने यूज़ करते हैं, ये सब ग्लोबलाइजेशन का ही परिणाम है। और ये ग्लोबलाइजेशन जो है ये पोस्ट मॉडर्न वर्ल्ड की एक विशेषता है। इसके अलावा सेकंड है the increasing importance of the mass media.
मीडिया का काफ़ी ज़्यादा महत्व बढ़ता चला जा रहा है। अब मीडिया इतना पावरफुल है कि इसके माध्यम से क्या वास्तविक है और क्या केवल एक इमेज है, इसको ढूंढ पाना भी बहुत मुश्किल है। लोग बड़ी आसानी से मीडिया का उपयोग करते हैं। बहुत बड़े नंबर पे लोग अपनी खुद के वीडियोस, म्यूज़िक, अपनी प्रोफाइल वगैरह बनाते हैं, अपनी साइट्स बनाते हैं और उसको पब्लिक डोमेन में डाल देते हैं और सारे के सारे लोग जो हैं वो उन चीज़ों को देखते हैं, उन चीज़ों से एजुकेट होते हैं। इसने काफ़ी ज़्यादा इंटरैक्टिविटी को बढ़ा दिया है, बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी दे दी है सोसाइटी में। लेकिन इसके साथ साथ इसने एक बहुत कंफ्यूजिंग स्टेट को भी पैदा कर दिया है। इसी को बोड्रिलार्ड ने कहा था हाइपर रियलिटी। हाइपर रियलिटी उनका एक काफ़ी फेमस कंसेप्ट है। उन्होंने ये कहा कि इस टाइम पे मीडिया हमें जो भी चीज़ें देता है हमारे लिए वही सच है। हम केवल मीडिया की ही आंखों से वर्ल्ड को देखते हैं। हमें ये भी नहीं पता कि वास्तविकता में कोई चीज़ घटित हुई है कि नहीं हुई है, क्योंकि जो भी इंफॉर्मेशन हमारे पास आ रही है वो मीडिया के थ्रू आ रही है। और इसी को बोड्रिलार्ड ने कहा हाइपर रियलिटी। उन्होंने एग्जाम्पल लिया वार का कि कोई किसी कंट्री में अगर कोई युद्ध होता है तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन हमें मीडिया के थ्रू ही मिलती है और वो इन्फॉर्मेशन कितनी सही है और कितनी नहीं वो हम नहीं जान सकते। तो ये जो कंसेप्ट है ये मीडिया से रिलेटेड है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो इसका एक डाउन साइड मीडिया का ये भी है कि लोग अब उनमें दूरियां आती जा रही हैं लोगों में। आपने खुद महसूस किया होगा, आज एक घर में चार लोग बैठ करके अगर एक साथ बैठे हुए भी हैं, डाइनिंग टेबल पे भी हैं, तो भी वो अपने अपने मोबाइल पे लगे होते हैं और सब के सब साथ रहकर भी दूर बने हुए हैं। एक फेक वर्ल्ड में लोग जीने लगे हैं और ये जो सारी चीज़ें हैं ये मीडिया का ही प्रभाव है। हम अपने जो हमारे लोकल फ्रेंड्स हैं, नेबर्स हैं, उनसे दूर होते जा रहे हैं और हम एक वर्चुअल दुनिया में अपने फ्रेंड्स खोजते हैं। ये मीडिया का दुष्प्रभाव है। इसके बाद इसमें जो तीसरी चीज़ कही जाती है वो है अ वर्ल्ड इन फ्रेगमेंट्स। आज का जो पोस्ट मॉडर्न वर्ल्ड है वो काफ़ी फास्ट चेंजिंग वर्ल्ड है, बहुत डायनामिक है। आप उसकी किसी संरचना को सही तरीके से नहीं देख सकते कि वास्तव में वहाँ पर कोई स्टेबल संरचना है कि भी नहीं है। इतनी जल्दी चीज़ें बदल जाती हैं। रोज़ आप देखते हो कि आज कोई चीज़ ट्रेंड में है, कल वो नहीं है। आज कोई टेक्नोलॉजी आई, कल दूसरी टेक्नोलॉजी आ जाती है। तो ये जो फास्ट चेंजिंग वर्ल्ड है, ये वर्ल्ड हमें फ्रेगमेंटेड बना रहा है और ये भी पोस्ट मॉडर्निज्म की एक पहचान है। इसको अगर हम देखें कुछ क्षेत्रों में जो चेंजेस हम देखते हैं फ्रेगमेंटेशन का और बहुत जो ड्रास्टिक चेंजेस है उसका, जैसे आप वर्क को देखो तो पहले लोग जो हैं उनके पास परमानेंट जॉब होता था, जॉब फॉर लाइफ जिसको बोला जाता था।
स्पेशली गवर्नमेंट जॉब्स को इस श्रेणी में रखा जाता था कि एक बार आप उसमें आ गए तो आपकी लाइफ सिक्योर है, जब तक आपकी रिटायरमेंट नहीं है तब तक आप सेफ हो। लेकिन अब गवर्नमेंट जॉब में जाना बहुत मुश्किल है, काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिलता है। इसके अलावा अब जो टाइम है वो पोर्टफोलियो वर्कर का आ गया है। अब लोग अपनी प्रोग्रेस के लिए जल्दी जल्दी कंपनी स्विच करते हैं। एक कंपनी में कुछ दिन काम किया, फिर तुरंत वहाँ से दूसरी कंपनी को शिफ्ट किया, वहाँ उनका पैकेज बढ़ जाता है और इस तरह से उनकी प्रोग्रेस होती है। वैसी कंपनीज भी जो अपने एम्प्लॉयज़ रखती है वो टेम्पररी रखती है। उनको जब तक किसी स्किल के लिए वर्कर्स की, स्किल्ड वर्कर्स की ज़रूरत है वो उनको हायर करती है और जैसे ही उनका काम पूरा हो जाता है या कोई अगर मान लीजिए किसी तरह की कोई मंदी आ गई तो उस केस में वो जो है वो उनको फायर कर देती है। और कंपनीज यही नहीं अपने स्थान भी जल्दी जल्दी चेंज करती हैं। ग्लोबलाइजेशन का वर्ल्ड है, मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, स्टार्टअप्स रोज़ नहीं आती हैं और वो स्टार्टअप जो है एक बार उनके पास में उनको एक सफिशिएंट अमाउंट में कैपिटल मिल गई, अमाउंट उनका रिटर्न हो गया, प्रॉफिट आ गया, तो वो अपनी स्टार्टअप को किसी और को, कोई और उसको एक्वायर कर लेता है या वो किसी को सेल कर देती है। तो इस तरह से बहुत जल्दी जल्दी बिजनेस चेंज हो रहे हैं और लोग काफ़ी ज़्यादा अपनी पोजीशंस चेंज कर रहे हैं। अगर हम इसके बाद फैशन, म्यूज़िक और मूवीज़ की बात करें, आर्ट की बात करें, तो इसमें भी रोज़ चेंजेस देखने को मिलते हैं। कल कोई एक्टर एक्ट्रेस आपको पसंद था, आज कोई दूसरा पसंद है, वो ट्रेंड में है। कल कोई वीडियो वायरल था, आज कोई दूसरा वीडियो वायरल है। आर्ट के फॉर्म में भी रोज़ चेंजेस हो रहे हैं। म्यूज़िक में भी कभी कोई ट्रेंडिंग होता है, कभी कोई ट्रेंड में होता है। वैसे ही फैशन को अगर हम देखें तो हर दिन फैशन चेंज हो रहा है। अगर आप स्पोर्ट्स को देखें तो कल कोई हिट प्लेयर था, आज कोई दूसरा हिट प्लेयर है। तो ये सारी चीज़ें हमारे जो सोसाइटी उसमें एक स्टेबिलिटी नहीं है और बहुत जल्दी चीज़ें जो हैं वो बदल रही हैं। इसके बाद तीसरी चीज़ अगर आप देखें तो इसमें the breakdown of local communities हमें देखने को मिलता है। मतलब ये कि काम की तलाश में लोग जो हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान पे मूव करते रहते हैं। अभी आप ये कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में ही देखिए कितने प्रवासी मजदूरों की समस्या हमें देखने को मिल रही है। लोग काम की तलाश में अपने गांव, अपने घर को छोड़ कर कर दूर दूर कहीं कहीं जा कर के वो काम कर रहे थे और ये समस्या इतनी बड़ी है और इतनी बड़ी संख्या में लोग बाहर हैं, इसका सीधा सीधा अंदाज एक आम इंसान को इस सिचुएशन की वजह से लग पाया है। ये हमारे लिए बिल्कुल लाइव एग्जाम्पल है अभी का कि इस तरह से जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं वो डिस्टर्ब हो रही हैं, वो लोकल कम्युनिटीज़ में जो है वो एक चेंजेस आ रहे हैं क्योंकि लोग अपने घरों को छोड़ कर के बाहर चले जाते हैं। एक स्टेबल रूट नहीं है उनके पास। आज उनके पास बड़े शहरों में काम नहीं है तो वो वापस अपने घरों पे लौट करके आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ये ब्रेकिंग डाउन है लोकल कम्युनिटीज़ की और ये भी हमको पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी में देखने को मिलता है। इसके बाद जो फोर्थ पॉइंट हमारे सामने आता है पोस्ट मॉडर्न वर्ल्ड का, वो है कंज्यूमर सोसाइटी। ये एक उपभोक्ता समाज है।
आज व्यक्ति की पहचान वो क्या काम करता है इस चीज़ से नहीं होती, बल्कि उसकी पहचान इस चीज़ से होती है कि उसकी लाइफस्टाइल कैसी है, उसने कौन सी ब्रांड के कपड़े पहने हुए हैं, कौन सी ब्रांड के जूते पहने हुए हैं, वो कैसे घर में रहता है, वो किन चीज़ों का उपयोग करता है, किस कार में घूमता है या कौन सा मोबाइल हाथ में रखता है। हर कोई अपनी इमेज को एनहेंस करने पे लगे होते हैं। इंस्टाग्राम पे अपनी लेटेस्ट और एक लेविश लाइफस्टाइल को दिखाने का जो एक होड़ सी लगी हुई है, ये हमारी कंज्यूमर सोसाइटी की एक झलक हमें देखने को मिलती है, हमारे Post Modern वर्ल्ड की एक पहचान देखने को मिलती है। ये एक पिक एंड मिक्स सोसाइटी है। लोग अपनी लाइफस्टाइल में बहुत सारी चीज़ों को मिक्स करते हैं। आज की सोसाइटी को आप किसी वर्क प्लेस की सोसाइटी या किसी इंडस्ट्री की पिक्चर से नहीं देख सकते, बल्कि आज की सोसाइटी को अगर आपको विजुअल तरीके से दिखाना हो तो उसको आप एक शॉपिंग मॉल की पिक्चर के रूप में दिखा सकते हैं, एक सुपर मार्केट की पिक्चर के रूप में दिखा सकते हैं। तो ये हमारी जो सोसाइटी है इसमें लग्जरी लाइफस्टाइल की इम्पोर्टेंस है और ये कंज्यूमर सोसाइटी है। इसके बाद हमें Post Modernism में जो देखने को मिलता है वो है कल्चरल डाइवर्सिटी। जो कल्चरल डाइवर्सिटी, जो हमारी संस्कृति में जो बहुत सारी विभेदीकरण है, विभिन्नता है, उससे हम इसको पहचान सकते हैं। आज का टाइम ग्लोबलाइजेशन का टाइम है, जैसा हम पहले देख चुके हैं, और काफ़ी संख्या में लोग जो हैं वो एक दूसरे से मिक्स हो रहे हैं। इस टाइम पे बहुत सारी ट्रेडिशनल कल्चर्स जो है वो आपस में मिक्सअप हो रहे हैं, चाहे वो हमारे खान पान से रिलेटेड हो, चाहे वो हमारे लाइफस्टाइल से रिलेटेड हो, हमारे पहनावे से रिलेटेड हो, हर चीज़ हमको ग्लोबलाइज्ड वे में दिखाई देती है। जैसे मैंने पहले भी एग्जाम्पल लिया, आप अपने घर पे पिज़्ज़ा मंगवाते हो, इटालियन फूड मंगवाते हो, आप जब किसी रेस्टोरेंट में जाते हो तो आप वहाँ पर पूछते हो, मेनू देखते हो, आपको कौन सा खाना खाना है, कॉन्टिनेंटल खाना है कि आपको चाइनीज़ खाना है कि आपको मैक्सिकन खाना है या फिर आपको इटालियन खाना है या आपको इंडियन फूड में जाना है। तो ये आपके पास जो चॉइसेस हैं, ये सब चीज़ें एक कल्चरल डाइवर्सिटी की तरफ दिखाता है कि हमने कितनी सारी चीज़ें अपने लाइफस्टाइल में मिक्स की हुई है। आप चैनल्स देखते हो तो आप स्टार स्पोर्ट्स देखते हो, स्टार न्यूज़ देखते हो, एचबीओ देखते हो, डिस्कवरी देखते हो, नेशनल ज्योग्राफिक, बीबीसी न्यूज़ देखते हो, ये सारे फॉरेन चैनल्स हैं। आप इनको अपने घर पे देखते हो, ये भी आपको वहाँ की न्यूज़ देते हैं जो विदेशी कंट्रीज़ की है। लोगों की लाइफस्टाइल, लोगों का रहन सहन, सोच, ये सारी चीज़ें जो है ये इससे प्रभावित हो रही है। और उसके साथ साथ अब Educational हो, चाहे आप पॉलिटिकल आपकी आइडियोलॉजी हो या आपके जॉब हो या आपके रिलीजियस फेथ हो, ये सारी चीज़ें आपकी एथनिसिटी, जेंडर, ये सारी चीज़ें जो है डाइवर्सिफाइड हो गई है इस टाइम पे।
इसके बाद आगे हम देखते हैं कि पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी एक तरह से एक नेटवर्क सोसाइटी है और ये एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो चुकी है। अब पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी की संरचना को डिफाइन करना काफ़ी मुश्किल है और ये एक काफ़ी कॉम्प्लेक्स सोसाइटी है जिसमें लोगों का नेटवर्क ग्लोबल वे में बन गया है। इसका एक रिजल्ट ये है कि अब लोगों को ये नहीं समझ में आता कि उनकी क्लियर डायरेक्शन क्या है लाइफ में आगे बढ़ने की। सब जगह कंफ्यूजन का एनवायरनमेंट है, एटमॉस्फेयर है। प्रोग्रेस से उनकी अब जो विश्वास है वो हट चुका है और वो किस दिशा में आगे बढ़ें ये समझ से परे है। तो इस तरह से ये एक कंफ्यूजिंग सोसाइटी है। तो ये हमने देखा कि फीचर्स मॉडर्न और पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी के। इनमें क्या डिफरेंस है एक बार हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं। जैसे मॉडर्न सोसाइटी के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसमें एक क्लियर सोशल स्ट्रक्चर था, क्लियर क्लास डिवीजन था, क्लियर जेंडर डिवीजन था, मेल फीमेल अलग-अलग काम करते थे, लोगों के काम डिवाइडेड थे, अलग-अलग क्लासेस में सोसाइटी डिवाइडेड थी और ये क्लियर कट एक डिफ्रेंसिएशन था जिससे सोसाइटी में काफ़ी एक निश्चित सा माहौल होता था, संरचना सोसाइटी की निश्चित होती थी। इसके अलावा यहाँ पर मॉडर्न सोसाइटी में एक न्यूक्लियर फैमिली वाली सोसाइटी थी, एकल परिवार जिसको हिंदी में कहा जाता है, उस पे वो जोर देते थे। इसके बाद जॉब्स फॉर लाइफ था, लोग अपने काम के प्रति समर्पित थे और एक काम के प्रति वफादार रहते हुए, एक कंपनी के प्रति वफादार रहते हुए सारी लाइफ उसमें स्पेंड करते थे। इसके अलावा नेशन स्टेट्स और पॉलिटिक्स का यहाँ पर माहौल था, राष्ट्रीयता की भावना थी, लोगों को अपने कंट्री पे गर्व था और लोग अपनी कंट्री की प्रोग्रेस पे सबसे ज्यादा फोकस्ड थे। इसके अलावा साइंस पे ट्रस्ट था और एक प्रोग्रेस पे एक उनका फर्म बिलीव था कि सोसाइटी की प्रोग्रेस साइंस के माध्यम से होगी ही होगी। जबकि पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी जो थी, उस पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी की जो विशेषताएं हैं उनमें ग्लोबलाइजेशन की पूरा विश्व एक परिवार की तरह हो गया है अब। उसके अलावा एक अनसर्टेनिटी है, लाइफ किस डायरेक्शन में जा रही है, जॉब किस डायरेक्शन में जा रहा है, लोगों की सोच, किसी चीज़ की कोई यहाँ पर सर्टेनिटी नहीं है। उसके अलावा एक कंज्यूमरिज्म, हर जगह उपभोक्तावाद है, जो बिकेगा वही बनाओ, साइंस भी वही इम्पोर्टेंट है जो मनी प्रोवाइड कर सके, कला भी वैसे ही होनी चाहिए जो आपको अर्निंग दे सके। ये कंज्यूमरिज्म की एग्जाम्पल्स है और ऐसी ही सोसाइटी में हम रहते हैं। इसके अलावा इंडिविजुअल फ्रीडम अब बहुत ज़्यादा हो गई, लोग अपनी रियलिटी खुद कंस्ट्रक्ट करते हैं। इसके बाद मोर डाइवर्सिटी, अभी का जो समाज है उसमें काफ़ी ज़्यादा विभिन्नता है, काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है। मीडिया और हाइपर रियलिटी इस टाइम पे बहुत ज़्यादा देखने में मिलती है। हर चीज़ मीडिया एंड सोशल मीडिया के माध्यम से होती है, वो काफ़ी पावरफुल है अभी। और एक हाइपर रियल सी सिचुएशन है जो रियलिटी से भी ज़्यादा रियल हमें दिखाई दे, उसको हम हाइपर रियल कहते हैं। तो ये की फीचर्स थे modern and post modern society के।
इसमें अगर हम कुछ एग्जाम्पल्स को देखें और, तो जैसे post modern and modern art का यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल लिया हुआ है और एक आर्किटेक्चर में क्या चेंजेस आ रहे हैं उसकी भी यहाँ पर पिक्चर्स आप देख सकते हैं। तो इस तरह से ये डिफरेंसेस थे। अब हम लास्ट में यहाँ तक पहुँच करके ये देखेंगे कि एक्चुअली Post-Modernism को इन अ नटशेल हम क्या कह सकते हैं। Post Modern बेसिकली जो है वो जो भी चीज़ें Modern थी उन चीज़ों को खारिज करना और उन चीज़ों का विरोध करना, ये Post-Modernism है। Post-Modernism जो है वो एक डिस्ट्रस्ट है, अविश्वास है Modern प्रिंसिपल्स की तरफ, ग्रैंड नैरेटिव्स की तरफ। ग्रैंड नैरेटिव मतलब जो बड़ी-बड़ी बातें की जाती हैं, जिसको हम वृहद वृत्तांत भी कह सकते हैं, जो मेटा नैरेटिव्स हैं, मतलब पूरी सोसाइटी को लेकर के कोई एक प्रिंसिपल को सबसे बड़ा मान लेना और उसके, उसी के आधार पर पूरी सोसाइटी को समझने का प्रयास करना। बड़ी-बड़ी माइथोलॉजीज, Enlightenment की जो भी विजन था, जो भी थ्योरीज थी, जैसे रैशनैलिटी या तर्क, ऑब्जेक्टिविटी, एब्सोल्यूट ट्रुथ, एक शाश्वत सत्य है, ह्यूमन नेचर और प्रोग्रेस के बारे में जो Enlightenment विजन था वो सारी चीज़ों को इसने डिस्कार्ड कर दिया। इसके अलावा जो लोगों की रहन सहन है, सोशल सिस्टम है, हिस्टोरिकल डेवलपमेंट्स है, पॉलिटिकल चीज़ें हैं, उन सब चीज़ों को भी जो है इन्होंने खारिज कर दिया और ये माना कि ये सारी चीज़ें जो है ये मनुष्य जो है वो अपने आधार पर इसको कंस्ट्रक्ट करता है। Post-Modernism जो है वो culture, literature, art, philosophy, history, जो भी चीज़ें, इकोनॉमिक्स, आर्किटेक्चर, जो भी चीज़ें जो मिलती हैं हमको Modern वर्ल्ड में, उन सब चीज़ों को रिजेक्ट करता है और उन सब चीज़ों पे विश्वास नहीं करता। इसके अलावा एक चीज़ इसमें आपको स्पष्ट होगी कि ये जो है टेक्स्ट एंड लैंग्वेज को the fundamental phenomena of existence मानता है। वो ये मानता है कि जो व्याकरण है, जो टेक्स्ट है, जो भाषा है, ये चीज़ें जो है इनकी संरचना जैसे बनती है उसी आधार पे हम अगर समाज की या संसार की संरचना को समझने का प्रयास करें तो ज़्यादा आसानी होगी। जैसा कि आप लोगों ने पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म में भी ये चीज़ें देखी होंगी, लेवी स्ट्रॉस के स्ट्रक्चरलिज्म में भी हमने इन चीज़ों के बारे में थोड़ा बहुत अध्ययन किया है। तो हम इन चीज़ों को जानते हैं कि कुछ ऐसे विचारक थे जो समाज की संरचना को समझने के लिए भाषा की संरचना को समझने पर जोर देते थे, और चूँकि Post-Modernism पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म से भी रिलेटेड मूवमेंट है तो इसलिए ये चीज़ें भी इसमें हमें देखने को मिलती हैं। इसके साथ साथ हर चीज़ को समझने का एक लिटरली एनालिसिस होना चाहिए हर फिनोमेना का, ये मानते हैं। एक साहित्यिक समीक्षा होनी चाहिए। इसके बाद ये रियलिटी क्या है और इसकी इमेज क्या है, रिप्रेजेंटेशन क्या है, सत्य क्या है और उस सत्य को प्रदर्शित कैसे किया जा रहा है, उन चीजों के ऊपर भी ये क्वेश्चन उठाते हैं। मेटा नैरेटिव्स का ये हमेशा डिस्कार्ड करते हैं। जो विधि फॉलो की जाती है किसी भी चीज को करने की Modern एरा में, मेथड्स और इवेल्युएशन, इन चीजों को ये जो है इसके अगेंस्ट में है ये लोग। पावर रिलेशंस की बात करते हैं, जैसा कि फुकॉल्ट के थ्योरी में हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा ये वेस्टर्न इंस्टीट्यूशंस और नॉलेज को एक लाइन से खारिज करते हैं।
तो Post Modernism इस तरह से theory of deconstruction, post structuralism, neo Marxism, neo pragmatism, neo behaviourism and neo existentialism, अस्तित्ववाद, इन सारे के सारे सिद्धांतों से ये कहीं ना कहीं रिलेट करता है। लास्ट में हम देखते हैं कि Post Modern वर्ल्ड के की थिंकर्स कौन से कौन से हैं। इनके बारे में अगर हम ब्रीफली देखें तो जीन फ्रैंकोइज लियोटार्ड, इनके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। इन्होंने मेटा नैरेटिव्स को खारिज किया, ये इनकी फिलॉसफी की सबसे बड़ी चीज़ थी। The post modern condition book का नाम इन्होंने रखा अपनी और Sociology में इंट्रोड्यूस किया Post Modernism को। इसके बाद जैक्विस डैरिडा, इनकी डीकंस्ट्रक्शन और डबल रीडिंग थ्योरी के बारे में हम जानते हैं, जो पोस्ट मॉडर्निस्ट भी है। देखिए इनको अलग-अलग कैटेगरीज में रखा जाता है। कुछ होते हैं जो मॉडरेट पोस्ट मॉडर्निस्ट हैं, कुछ हैं जो एक्सट्रीम पोस्ट मॉडर्निस्ट हैं, और कुछ ये कहते हैं कि Post Modernism अभी तक आया ही नहीं है, बल्कि हम लेट modernity के चरण में हैं कि modernity अभी पूरी तरह से गई नहीं है जो हम Post Modern वर्ल्ड में एंटर करें। और उस चीज़ के बारे में थ्योरी बनाना बहुत मुश्किल है जो अभी तक शुरू ही नहीं हुआ। उन थिंकर्स में जो लेट modernity की बात करते हैं उनमें सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट नाम आता है एंथनी गिडेंस का, दूसरा जॉर्ज रिट्जर का, और उसके अलावा आता है नाम उलरिच बेक का, एक्सेट्रा। और भी लोग हैं जो लेट modernity से रिलेटेड हैं। फिर एक मॉडरेट पोस्ट मॉडर्निस्ट हैं जो कुछ हद तक पोस्ट modernity आ गई हैं ये मानते हैं, उनमें फेमस हैं फ्रेडरिक जेमिसन। इन्होंने लेट कैपिटलिज्म की बात की, उनकी बुक उसका नाम था Post Modernism और the cultural logic of late capitalism. Jean Baudrillard का जैसा हमने देखा वो एक्सट्रीम पोस्ट मॉडर्निस्ट हैं जो काफ़ी ज़्यादा Post Modern वर्ल्ड के बारे में बात करते हैं और ये वर्ल्ड आ चुका है और हम उसमें रह रहे हैं, वो ऐसा कहते हैं। उनके कंसेप्ट्स में hyper reality, simulations and simulacra. Simulacra का मतलब होता है reproduction of objects and events. और एक नाम आता है इसमें इंपॉर्टेंट माइकल फुकॉल्ट का। जो फुकॉल्ट हैं वो उनको पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट भी कहा जाता है और वो साथ-साथ पोस्ट मॉडर्निस्ट भी हैं। इन्होंने डिस्कोर्स की अवधारणा दी, इन्होंने जेनोलॉजी की बात कही और पावर की बात की। इन्होंने ये कहा कि पावर एंड नॉलेज किस तरह से रिलेटेड हैं। ये सारी चीज़ों के बारे में हम फिर किसी लेक्चर में इनके थ्योरीज के बारे में अलग-अलग देखेंगे, लेकिन अभी we are short of time, तो इस वजह से हम यहीं पर ही अपना ये चैप्टर क्लोज करते हैं। So in a nutshell, post modernity एक ऐसा कंसेप्ट है जिसमें हम वर्ल्ड को ना पूरी तरह से समझ सकते और ना ही उसको परिभाषित कर सकते हैं, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में देखा था।
तो इस तरह से हमने देखा कि हमारी सोसाइटी में Modern से पोस्ट Modern की तरफ कैसे ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। मुझे लगता है कि आपको ये टॉपिक अब काफ़ी अच्छे से क्लियर हो गया होगा एंड इंटरेस्टिंग भी लगा होगा। अगर इस टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई क्वेरी है या कोई डाउट है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल में नीचे कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट छोड़ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि मैं उसको सॉल्व कर सकूँ। हम फिर किसी अगले लेक्चर में मिलेंगे। Till then take very good care of yourself and thanks for watching.